हेलो स्टुडेंस मैं योगस कुमार साहू मैं सब कोचिंग में आप सभी का स्वागत करते हूं इस्टुडेंस आज हम डिसकस करने वाले हैं फंडमेंटल ऑपरेशन और फजी सेट्स जो यह तीन यहां पर दिखाई दे रहा है इन्हीं ऑपरेशन को फंडमेंटल ऑपरेशन कहा जाता है पहला है आपका यूनियन दूसरा है इंटरसेक्शन तीसरा है कॉंपलेमेंट नॉर लेट एन बी बीर टू फजी सेट ओन एक्स इस नॉन एम्टे सेट पर क्या है टू फजी सेट एन बी है ओन एक्स देन देन यूनियन क्या होगा श्रुडेंट्स यूनियन ए यूनियन बी यह दो फजी सेट है इनका यूनियन जो होगा उसका फार्मूल होगा मुऊकॉ एक्स कॉमा मियू एक्स बी यह जो दो फजी सेट्स हैं वहां पर आप सुप्रियम लेगे तो जो भी elements होंगी उल्ट elements की जो मेगजीमम एलिमेंट तो वही होंगी दोनों को समझझे खिश्टुट्ं इसके जगा माइ Mars क्या करना है मैं इसके जग क्त हुं इसके जग अिसके यह एहां पर लिख सकते हैं था मैक्जीम है र wrench एक्स है की मतलब है दोनों का कहीव पर एक्जाम में दिया हो ये भी वही है, यह भी वही है, वेर यहां पर लिख सकते हो, x belongs to x करके, इसको और क्या लिखा जा सकता है? इसको और लिखने की कोशिव करोगे, तो इसको और लिखा जा सकता है, आपका, ये Maximum, Maximum x belongs to x, इसको हम क्या लिखते है? एक्स और यह आपका बी एक्स इसको इस प्रकार से भी लिखा जा सकता है तो इस्टूडेंस यह क्या है दो सेट ए और बी का यूनियन का फर्मूला है यहां से आप यूनियन करने के तरीगे सिखोगे फूर एक्जाम्पल जो हम लेंगे तभी आपको समझ आएगा हम क्या कह हैं यह उसीदे यह याद रखूँ शर्य फिय है सबका मतलब एक हिया तो मैं सबको न लिखकर में एक को लिखूंगा र।बंकी सबको मिटा देता हूं और देखते है एक एक्घॉडेंब्ल फिटेल और उसका membership क्या है function उसका point two है इसको हम ऐसे भी लिख सकते थे हैं ना one और उपर में इस प्रकार से तो यह स्वो करने का बस तरीका है इससे confusion नहीं होना है कभी-कभी element को उपर रख देता है उसकी जो membership function है नीचे कर देता है तो इससे आपको union कैसे किया जाएगा इस फार्मूला के माध्याम से स्टुडेंस हम union करेंगे देखते हैं क्या आएगा आपका union a union ठीक है अब हम क्या करेंगे इन दोनों के union में चेक करेंगी element आप रखी वन element है और one element को लेकर चेक कीजिए कि दोनों में सबसे maximum great कुन सा है या फिर maximum आपका membership क्या है पॉइंट 3 या पॉइंट 2 पॉइंट 3 obviously point 3 है तो यहाँ पर क्या लिखेंगे point 3 ओके फिर से यहाँ पर आएगे element है आपका two अब चेक करेंगे इन में से maximum क्या है आपका point 5 या point 6 obviously point 6 greater है ठीक है फिर से आएंगे यहाँ पर आपका यहाँ पर element क्या है three element है अब इन दोनों में सबसे बड़ा कौन है आपका point 9 point 9 लिख देंगे और यहाँ पर जाएंगे element है आपका four और इसके बाद इसके पास जो membership function है वन है इसके पास भी one है तो लिख देते हैं है ना क्यूंकि दोनों के जो मिलता उसको eight को करता है यहाँ पर बी के सारे elements का जो membership function है वो बड़ा है इसलिए बी का पूरा लिख दिया हूं अगर यहाँ पर कहीं पर a में यहाँ पर point eight होता point six तो मैं point eight वाले को यहाँ पर लिखता समझेगा इस बात को है ना आगे और कोशन दिखेंगे तो और आसानी से समाझ आएगा हम क्या बोर रहे हैं यहाँ पर मैंने एक छोड़ा सा question लिख दे शुलिए इस question को solve कीजिएगा एक मैंने एक इंशल सेट के लिए है एकस डू एकस टू एकस ठ्री और यहां पर जो डो शेट बना दे हैं फजी शेट ए और बी इसपर element क्या है x.5 x2.7 x3 0 x1.8 x2.2 x3 आपका 1 इसको स्वाल करके देखिएगा union निकालके देखिएगा क्या आता है इसका union अब आले के स्टुडेंट्स इंटरसेक्शन और फजी सेट इसका डिफेंट्सन क्या कहें था स्टुडेंट्स इसका फार्मूला मतलब क्या समझें यहां पर यह है एक के पास जो element होंगी x और एकिकर पास जो element होंगी x उन दोनों का मिंबर सी फंक्शन जिसका minimum होगा उसको आपको क्या करना है लिखना है ह competitors वोगा इसको मैं minimum को क्या लिख सकता हूं और इनफीमों जिसकता हूं यह क्या हो जो एक्जम्पल हमने यूनियन के लिए रखा था वही एक्जाम्पल है देखिए 1 2 3 4 एलिमेंट्स है उसकी जो डिग्री ओप मेंबर से क्या है 0.2, 0.5, 0.8 और 1 यहां पर भी 0.3, 0.6, 0.9, 1 जो कि पहले एक्जम्पल में यूनियन के लिए जो था वही था अब इसका हम क्या करेंगे इंटरसेक्शन करेंगे पहले इसका यूनियन करते हैं अब इंटरसेक्शन करेंगे तो देखिएगा चेक किजिएगा सबसे पहले 0.5, फिर से यहां पर आईए, एलिमेंट लिखी है 3, इन दोनों में सबसे मिनिमम क्या 0.8, इसी प्रकार से यहां पर जाईए, फोर इसमें मिनिमम क्या 1, क्योंकि 1 जो है दोनों का पास है तो मिनिमम वही होगा, स्वेम आएगा, ठीक, यह जो आपको मिला यह क्या है, यह आपका इंटर्सेक्शन है, इन फजी सेट्स का, आगी जाकर आपको और अच्छे समझा आए, क्या क्या रहे है, यह फार्मूला आपको याद होना चीए, एलिमेंट लीजिएगा, फिर से देखिए, अगर यूनियन हुआ तो क्या करना है, मेक्जीम लेना है, दोनों को दे सेट A on X is defined by 1 minus mu AX, यह है आपको क्या कॉम्पलिमेंट वो फजी सेट, कोई फजी सेट है, उसका कॉम्पलिमेंट निकालना है, तो क्या कीजिएगा, हर एक एलिमेंट की डिगरी ओप मेंबर्शिप को 1 से माइनस करोगे, तो जो भी मिलेगा, उसको क्या करना है, उस एलिमे लेता है, तो आपको एक्जांपल दिखाए दियर होगा, यह क्या है, आपका, हमने क्या कर दिया है, एक सेट ले फजी सेट, और इसका निकालेंगे, तो एक चीज याद रखने श्ट्रेंस, यह जो आपरेसन होती है, दो और इंटर सेक्षण, इसको कहाता है, बैंडरी सबस्यानलete सकता है इसको असानी से किसी स्प्वाद का उसको चेक क्या जा सकता है तो हमने एक सेट ले लिया क्या है यह इस अब समों हो जायेगा आपका फंपलेमेट का कोम्पलेमेन तूछेक करना है हमने Alo Hé क्या पढ़ा इस प्रकार से जो भी membership होंगी उस membership function को one से minus करना है फिर लिखना है तो सबसे पहले आपको तो क्या लिखना पड़ेगा element लिखना पड़ेगा element one लिख दिए अब इसके पास जो भी membership है उसको one से minus किजिए one minus क्या करोगे point one तो क्या बचेगा students आपका point nine बचेगा ओके ठीक है यहाँ पर आते हैं यह है two अब हम क्या करेंगे one पर यह चीज घटाएंगे क्या point three घटाएंगे point three घटाओगे तो क्या बचेगा point seven बचेगा तो two के साथ आपको क्या लिखना पड़ेगा point seven लिखना पड़ेगा समझ आ रहा होगे students क्या बोले यह थे आपका कोई सेट है ना और उस सेट का compliment निकालेंगे तो क्या करेंगे जब फजी compliment की बात होता है तो वहाँ पर हम one से minus करते हैं इन great को है ना in degree of membership को ठीक है इसी प्रकार से आते हैं three पर यह है element three अब हम क्या करेंगे one से point five घटाएंगे क्या बचेह. això. five बचेगा इसी प्रकार से आ जाएंगे element four four से हम क्या घटाएंगे one घटाएंगे तो one दो one चला जाएगा क्या ओ जाएगा zero ठीक है तो इस सब्सक्राकार से आपको क्या मिल गया कॉंप्लिमेंट मिल गया है तो यह है आपका फजी कॉंप्लिमेंट तो हमने पढ़ा इन सारे ओप्रेशन को क्या करता है है fundamental operation ओन फजी सेट का है इन तीनों operations को ओके अब हम देखते हैं नौर्मल फजी सेट क्या होती है जैसी के हाँ पर मैंने डिफेनेसर लिखा हूँ आपको हमेंसा इसकीन सोट ले लेने हैं डिफेनेसर देखते ही और जब mathematical terms लिखते हैं तब वहां पर एक ले ले जिएगा ठीक है तो यहाँ पर क्या लिखा है अब फजी सेट ए इस काल्ड नॉर्मल फजी सेट इप ओनली इप डिगरे ओप मेंबर सिप फंक्शन है उसका क्या होना चीए मेकजीमम जो भी आए वो वाना चीए क्या यहाँ पर लिख दिया है कि कम से कम जो वहाँ पर मेंबर सिप की बात हो रहा है उस पूरे सेट में वो कम से कम एक एलिमेंट ऐसा होना चीए जिसका मेंबर जो फंक्शन है मेंबर सिप फंक्शन है वो कम से कम वन होना ही चाहिए कम से कम एक एलिमेंट के लिए ज्यादा ह हुई सकते हैं क्या समझ रहे हैं आप फिर से देखिएगा मैं क्या कहना चाहता हूँ मालनों आपके पास कोई Fuzzy Set है और Fuzzy Set A है ठीक है और इस Fuzzy Set A कँ अगर हाइट निकाल दे हाइट यह दूसरा तरी का है तो इसका जो हाइट है अगर वण आता तो क्या है वो फजी सेट नॉर्मल पजी सेट कहलाएगा एक्जामपल की तुर और उसको और अच्छे समझते हैं मैं क्या कहना चाहता हूं कई बार इसको बुक में दिया नहीं होता लेकिन समझ दाना है आपको क्यूंकि जो मेंग्जीवम चीज होता है मेंग्जीवम मेंबर फजी सेट ए फजी सेट ए अब यहाँ पर element है आपका one इसके लिए का है degree membership two ठीक है यहाँ पर लेता हूं two element इसका है आपका point five यहाँ पर लेते हैं element three इसका है point eight और यहाँ पर लेते हैं क्या four और इसका है क्या one तो देखेगा इस पूरे फजी सेट में फजी सेट में four element जो है four element के पास जो degree of member she function है वो क्या है one है तो इस फजी सेट की हैट क्या है one है ऐसा बोल सकते हो मत्तब यहाँ पर कम से कम एक element मौझूद है जिसके लिए member she function का value one आता है तो जो भी फजी सेट जिसके पास membership function 1 आ जाए कम से कम एक element के लिए उसको normal कहेंगे मतलब एक क्या है आपका normal है फिर से मैं क्या बना रहता हूँ फजी सेट भी बना रहता हूँ यहाँ पर चेक करता हूँ मैं बोल देता हूँ क्या element वही होंगी 1 इसकी जो degree of membership है 3 देखेगे यहाँ पर दो ऐसे elements है 2 और 4 जिनके लिए membership value क्या है 1 है मतलब एक हो सकता है एक से अधिक भी हो सकता है students कम से कम एक होना चाहिए अब मैं बना लेता हूँ C अब C में मैं देख लेता हूँ क्या है यह 1 इसके लिए 0.3 ठीक है यह 2 इसके लिए 0.4 0.4 इसके लिए 3 इसके लिए 0.7 यहाँ पर लिए 4 इसके लिए 0.8 अब देखें कि students यहाँ पर यह जो फजी सेट है किसी भी element का जो membership value है membership function का value है वो 1 नहीं है कम से कम एक होना चाहिए था इसके पास कोई भी ऐसा element नहीं है जिसके लिए membership 1 आए मतलब इसका height क्या आ रहा है height आ रहा है 0.81 होता height तब उसको हम normal फजी सेट कहते तो यह जो है यह फजी सेट normal नहीं है तो आपको समझ आ गया होगा कि normal फजी सेट क्या होता है इस प्रकार से आपके पास एक बुक होना चाहिए फजी सेट का क्या है सुधिर पंदिर और रिमपल पंदिर का यह जो बुक है बहुत ही easy way में लिखा गया है इस बुक को इस्टुडेंट तो यह बुक मैं prefer करता हूँ इसके लिए फजी सेट के लिए और आपका जीमर में कभी एक बुक मिलता है उसको भी आप यूज कर सकते हो लेकिन यह ज़्यादा easy language में है तो यह बुक सबके पास होना चाहिए ठीक है जो कोचिंग के इस्टुडेंट है उनको मैं इस बुक का PDF send कर दूँगा अगर बुक नहीं है तो और यहां से जो कोचिंग है उन कोचिंग को लेना है और उसके बाद इन कॉंसेप्ट को आपको यूज करना है और सॉल करके देखना है कोचिंग को विडियो कूट दुबारा रिपीट करके देखिए समझ ना आए तो उसके वाज कोशन फिर से बना कर देखिए ठीक है स्टुडेंट्स तो अगले वीडियो में स्टुडेंट्स फिर से कुछ नया टॉपिस के साथ आपके सामने हम हाजिर होंगे और आगे किस्टडी कंटिन्यू करेंगे वहाँ पर ठीक है सो थांक्स पर वाचिं इस वीडियो